जैशिक्रिष्णा स्वागत है आपका सार्थित्रिष्णा के साथ कैसे हैं आप लोग कैसे हैं घर में सब जरूर बताईएगा आज मैं आपसे बात करूंगी चंद्रमा के बारे में चंद्रमा जिसका खराब होता है उस व्यक्ति को क्या क्या लक्षन दिखाई देते हैं किसी भी चीज़ को बार बार रीचेक करना कुछ भी लिखा फिर भी डाउट है कहीं कुछ गलत तो नहीं हो गया एक बार वापस कंफर्म कर लो खुद भी करते हैं और दूसरों को भी कहते हैं कि इसे बार बार रीचेक जरूर करिए ऐसे लोगों के मन में विच्चाथ बहुत नेगेटिव आते हैं ऐसे लोग सोने से पहले ना जाने अंगिनत के ऐसी चीज़े सोचते हैं कि उन्हें सोने में बड़ी बेच्चैनी होती है या तो ऐसे लोग बहुत जादा सोएंगे या वो बिल्कुल भी नहीं सो पाएंगे चंद्रमा का आपके मन पर कंट्रोल होता है चंद्रमा का आपके माइंड पर कंट्रोल होता है चंद्रमा का आपके जीवन में हर एक उस भावना पर कंट्रोल होता है जो आप बहुत ज़ादा इमोशनल होकर करते हैं चंद्रमा आपके जीवन में बहाव का कारक है बहने का फ्लो का चंद्रमा आपके जीवन के अंदर माता का कारक है चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपकी मां हमेशा कस्ट में रहेगी चाई शारिरिक चाई मानसिक या फिर आर्थिक आपकी माता की आर्थिक स्थितियां कभी अच्छी नहीं हो पाएंगे अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपके मां से संबंद अच्छे नहीं हो पाएंगे 99.9% कुंडलीयों के अंदर चंद्रमा अगर छटे या आठवे घर में चला जाता है तो ऐसे जातक को अपनी मां से बहुत बच्पन में अलग होना पड़ता है वो अपनी मां के होते हुए भी किसी और के द्वारा पाला जाता है जैसे कि हमारे श्रीकृष्ण लेकिन अगर आपकी कुंडली के अंदर चंद्रमा खराब है न तो आपकी माता का मन भी आपको लेकर कहीं ना कहीं विपरीत रहता है अक्सर होता है कि किसी एक से मा बहुत प्यार करती है किसी से कम प्यार करती है चंद्रमा अच्छा नहीं होगा ग्रह कलेश बहुत होंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा लोग आपकी फीलिंग्स की कदर नहीं कर पाएंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा लोग आपको हमेशा तिरिस्कृत करेंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा लोग आपको हमेशा छोटी छोटी बातों पर डाटा करेंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा चहरे पर चमक कभी नहीं आएगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा टैलिंग बहुत ज़ादा हो जाएगी चंद्रमा अच्छा होगा आप पानी का दुरुपयोग बहुत करेंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा आप पानी बहुत कम इंटेक करेंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा आपको ठंडी चीजे बहुत पसंद आएंगी चंद्रमा अच्छा नहीं होगा आपको स्वांस से रिलेटेड दिक्कत हमेशा पाई जाएगी चंदरमा अच्छा नहीं होगा आप चलेंगे तो आपकी सांस बहुत जोर से फूलने लगेगी चंदरमा अच्छा नहीं होगा तो आप बैठ कर कारे करना ज़ादा पसंद करेंगे चंदरमा अच्छा नहीं होगा तो आपका विस्तार नहीं हो पाएगा आप बहुत अच्छा काम करते हैं आप बेस्ट वर्कर हैं अपनी फिल्ड के आपसे बहतर काम किसी को करना नहीं आता लेकिन अगर चंदरमा अच्छा नहीं हुआ न तो आपको फैलने का मौका नहीं मिलेगा लोग आपको जानेंगे नहीं पहचानेंगे नहीं बलकि आपके अंडर में सीखने वाले लोगों को लोग जादा पसंद कर लेंगे और आपकी वावाई ही नहीं होगी चंदरमा अच्छा नहीं होगा आपके दोस्त अच्छे नहीं होगे चंदरमा अच्छा नहीं होगा आपको धोके बहुत मिलेंगे चंदरमा अच्छा नहीं होगा आपका प्रेमी आपके साथ कभी भी अच्छा बरताव नहीं करेगा चंदरमा अच्छा नहीं होगा तो आपको commitment right time पर कभी नहीं मिलेगा चंदरमा अच्छा नहीं होगा तो love relationship में हमेशा problems रहेंगी रहेंगी चंदरमा अच्छा नहीं होगा तो आपको आपके karmic relations बहुत जादा मिलेंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपको कभी भी आपकी लाइफ में आपका सच्चा पार्टनर नहीं मिलेगा चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपके multiple affairs या relations रहेंगे लेकिन आप उनके साथ खुश कभी नहीं रह पाएंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपका मन बटकता रहेगा चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपकी शिक्षा में कहीं न कहीं बाधा आएगी चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आप लोगों को अपने मन की बात या अपनी कही बात कभी भी सही से समझा नहीं पाएंगे चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपके खाने में choices बहुत जादा रहेंगे चंद्रमा अच्छा नहीं रहेगा तो लोग आपसे कटे कटे रहेंगे चंद्रमा अच्छा नहीं रहेगा तो आप ग्रूप में कभी अच्छे से सरवाइब नहीं कर पाएंगे ग्रूपिंग होती है न बहुत सारे फ्रेंड्स एक साथ होते हैं मौज मस्ती करते हैं आपको हमेशा उस चीज से कट करा जाएगा दूर रखा जाएगा चंदरमा अच्छा नहीं होगा तो कहीं ना कहीं आपके जीवन में उदासिंता हमेशा बनी रहेगी चंदरमा अच्छा नहीं होगा तो ये सारे काम आपके साथ होंगे लेकिन अगर ऐसा होगा तो इसे हम कैस से ठीक करेंगे और चंद्रमा ठीक नहीं है तो कुछ और विशेश लक्षन मैं आपको बताऊंगी लेकिन इससे पहले यह बताऊंगी कि मैं यह सब बताने वाली हूं कौन मैं आपके एस्ट्रोलाजर हूं वास्तू शास्त्री हूं चहरा भी पढ़ती हूं आवाज भी चुक्कि आपकी सार्थी हूं इसलिए जीवन का सार देने चली आती हूं जिनका चंद्रमा अच्छा नहीं होता मैंने ऐसा कहा कि वह पानी की विस्ट्रेस बहुत जादा करते हैं पानी की कदर नहीं कर पाते ऐसे लोगों को पानी से इंफेक्शन बहुत जल्दी हो जाता ह ऐसे लोगों को पानी बार-बार पीडा ज़रूर देता है अब आप एक बात समझेगा अगर किसी का चंद्रमा चौटे घर में है अगर किसी का चंद्रमा बारवे घर में हैं तो ऐसे व्यक्ति को कभी भी पैक्ड बोटल का पानी नहीं पीना चाहिए ऐसे व्यक्ति को कभी भी अपने घर में रखी प्लास्टिक की बोतलों के अंदर पानी नहीं पीना चाहिए ऐसे व्यक्ति को हमेशा पानी ग्लास में लेकर पीना चाहिए और वो भी जब आप बोतल से ग्लास में पानी डाले ना तो आपकी बोतल उची होनी चाहिए मतबिक धारा सी बननी चाहिए तब ही आप ये पानी पीजेगा पानी को घुट-घुट पीजे लेकिन पानी को छोड़िये मत आप ग्लास में जितना पानी ले रहे हैं उसे पूरी तरीके से खतम कर दीजे नहीं तो यह आपके चंद्रमा को और ज़्यादा खराब करता है घर के वास्तु के अनुसार आपके घर में सीलन नहीं होनी चाहिए वरना आपकी कुंडली का चंद्रमा आपको परिशान जरूर करेगा घर के अंदर पानी का बहाव नहीं होना चाहिए नल नहीं तपकना चाहिए पानी की वेस्टेज नहीं होनी चाहिए पानी ऐसी जगह पर नहीं आपका स्टोरेज होना चाहिए जहां पर वो पड़ा-पड़ा सड जाए खराब हो जाए या उसके अंदर मक्खी मच्छर उत्पन होने लगे पानी को कभी भी आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर नहीं रखना चाहिए अगर आपकी कुणली में चंद्रमा अस्टम में बैठा है अगर आपकी कुणली में चंद्रमा दूसरे भाव में बैठा है तो आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर कभी भी पानी का कोई भी पात्र नहीं रखना चाहिए आजकल फैशन है ना पानी के अंदर पतियां डाल कर मुख्य द्वार पर रख देते हैं सजावट के लिए आपको यह काम नहीं करना है जिन लोगों का चंद्रमा बहुत कम डीघ्रिका होता है ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में कम से कम सोला बार भेहते हुए ज़र्ने के नीचे स्नान जाहिए साल के एक बार कर नियम बना स्नान करने का बहुत फायदा मिलेगा जिन लोगों की कुंडली के अंदर चंद्रमा सप्तम में हो लगन में हो ऐसे व्यक्तियों को साल में एक बार समुंदर के जल से सनान जरूर करना चाहिए समुंदर में जाकर सनान कर लीज़े बहाना दे दिया मैंने आपको बीच पे जाने का जरूर जाईएगा और जरूर करिएगा ये काम जिन लोगों की कुंडली के अंदर चंद्रमा भाग्य स्थान में बैठा हो ऐसे लोगों को पवित्र नदियों में कम से कम साल में तीन बार जाकर स्नान जरूर करना चाहिए पहली बार करिए ब्रह्मा जी के नाम पे फिर करिए विश्णु जी के नाम से और करिए महेश यानिकी शिप जी के नाम से ऐसे लोगों को अपने घर के अंदर कभी भी लाल रंग के घोड़े नहीं रखने चाहिए बास्तु के हिसाब से बहुत ज्यादा कस्ट मिलता है आप लोगों को ऐसे लोगों को अपने जीवन के अंदर लाल चीजों का दान बहुत क चंद्रमा खराब होगा तभी तो आपका मन कोई बार बार दुखाएगा चंद्रमा खराब होगा तभी तो आपको बहुत जादा इमोशनल करेगा चंद्रमा खराब होगा तभी तो आप छोटी छोटी बातों से अपना कंट्रोल खो देंगे चंद्रमा खराब होगा तभी त तभी आप अपना सब को समर्पित करने के बाद भी खाली हात रह जाओगे चंदरमा खराब होगा तभी लोग आपको end moment पर आकर ditch कर देंगे चंदरमा खराब होगा तभी आपका time waste होगा चंदरमा खराब होगा तो एक और चीज आपके साथ होगी जो मैं आज आपको बताने जारें और इस बात को आप ध्यान हमेशा रखेगा आप जिसके भी साथ physically relation में आ गए before marriage legal होने से पहले उस शादी के उस शादी पर ठपा लगने से पहले अगर आप उस व्यक्ति के साथ शारिरिक संबंद में आ गए और चंदरमा आपकी कुनली में खराब हुआ तो याद रखेगा उस लड़के की मा या उस लड़की की मा आप दोनों के बीच में तनाव का और आप दोनों के रिष्टे को तूटने का कारण बनेंगी और ये बात मैं आपको thousand percent लिख कर दे सकती हूं ऐसा जरूर होता है अगर चंदरमा खराब होता है ऐसी conditions में इनसान को क्या करन चाहिए आपको पारत शिवलिंग का पूजन जरूर करना चाहिए आपको पारे की एक गोली अपने गले में शुद अभी मंतरित कराकर धारन जरूर करनी चाहिए अब वो कौन से मंतर से अभी मंतरित होगी कितने जाप होंगे या आपके चंदरमा की डिग्री और नक्षत् पाएंगे उसके लिए आप दिये गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं वाटसप कर सकते हैं मैसेज कर सकते हैं और इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं आपका प्यार आपसे दूर ना चला जाए डिस्टेंस ना बना ले आपका प्यार आपको कभी छोड़ करना जाए इसके लिए आपको सफेध चीजों का सुमवार के दिन दान जरूर करना चाहिए ऐसी परिस्तितियां आपके साथ खड़ीना हों कि आपका प्यार आपसे रूठ जाए या आपको कमिटमेंट ना दे इसके लिए आपको हमेशा शिवजी के मंदिर में जाकर चंदन का लेप उन्हें जरूर करना चाहिए आपको चंदन की माला से उम्नमर शिवाय का जाप करना चाहिए पर्टिकुलर चंदन की माला ही चाहिए हमें जाप करने के लिए चंदन की माला से आप जाप करिए आपको एक चंदर मनी की माला धारन कर लेनी चाहिए इससे भी आपके चंद्रमा को बहुत अच्छा effect मिलता है और आपके साथ negativity नहीं आती है चंद्रमा अगर आपका ठीक नहीं है तो आपको चंद्रमा को ठीक करने के लिए पूर्णी मा के दिन चंद्रमा के नीचे बैठ कर आपको ओम नमः शिवाय के कम से कम पांच माला जाप करने चाहिए आपको नितनियम से शुकरवार के दिन शिवजी के मंदर में जाकर कमल के फूल चड़ाने चाहिए आपको सफेद रंका चंदन याटी का हमेशा अपने माथे पर लगा के रखना चाहिए चंद्रमा अगर अच्छा नहीं है तो आपको चांदी का प्रियोग करना चाहिए चंद्रमा अगर अच्छा नहीं है तो आपको अपनी मा को अपने हाथ से सफीद रंकी किसी चीज़ को गिफ्ट करना चाहिए छोटी-छोटी सी चीज़े होती है अगर आप जीवन में करने लगेंगे तो आपको इसका प्रभाव जरूर दिखेगा और दिखेगा तो आप हमें जरूर बताएंगे कि इससे आपके जीवन में क्या-क्या बदलावाया मैं फिर आउंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्बूद लेके तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा रिष्टों में मजबूती बना के रखिएगा अपने सार्थी के साथ जुड़े रहिएगा प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिन से आप प्यार करते हैं मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी तब तक के लिए राधे कृष्णा सार्थी मात्रशला ज्योतिश के क्षेत्र में विश्व विख्यात ताम है ज्योतिश शास्त्र में प्यच्टी मात्रशला पिछली 22 वर्षों से ज्योतिश की सभी परंपराकत विधाओं के साथ साथ अनेक दुरलब गुडविधाओं जैसे परचाई एवं लव्ज के अध्यन से अपनी सटीक भविश्यवानी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं अपने उपायों द्वारा लाखों लोकों का जीवन सवार्चुकी मात्रशला लगातार 2016 से जोतिश विभूशन अवोर्ड प्राप्त कर रही है साल 2018 में उन्हें उत्राखंड के मुख्य मंत्री त्रिवेंद्र सेंग रावत ने जोतिश विभूशन अवोर्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट अस्ट्रोलजर के अवोर्ड से नवाजा जा चुगा है प्राप्त कर दो